नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand board matric inter result 15 जून तक जारी। Jharkhand में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का आयोजन Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा किया जाता है। इस साल Jharkhand बोर्ड की परीक्षा राज्य के उन्नीस सौ छत्तीस एग्जाम सेंटर पर हुई थी। बता दें, Jharkhand बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल हुए स्टूडेंट काफ़ी बेसब्री से बोर्ड रिजल्ट 2022 घोषणा होने का इंतजार कर रहे हैं। Jharkhand बोर्ड परीक्षा 2022 मार्च अप्रैल में हुई थी। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस साल Jharkhand बोर्ड दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट 15 जून तक जारी किया जा सकता है। बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल हुए स्टूडेंट Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ऑफिशियल वेबसाइट जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार 28 व 29 मई को राज्य के कई हिस्सों में तेज हवा चलने का अनुमान लगाया गया है। विभाग ने 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलने व बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। बता दें, मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में अगले 48 घंटे में एक बार फिर निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। इससे संताल परगना, रांची सहित पश्चिम बंगाल से सटे इलाके में बारिश हो सकती है। बताते चले कि गुरुवार को गोड्डा में सबसे अधिक 34 मिलीमीटर बारिश हुई है। Jharkhand पंचायत चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न, उनहत्तर प्रतिशत वोटिंग। Jharkhand पंचायत चुनाव का चौथा चरण भी शांतिपूर्ण संपन्न हुआ। राज्य के 23 जिलों में बारह सौ निन्यानवे पंचायतों में शुक्रवार को वोटिंग हुई। वोटिंग को लेकर सुबह सात बजे से मतदाताओं में काफ़ी उत्साह देखा गया। बुजुर्ग के साथ साथ युवा और महिला पुरुष वोटिंग को उत्साहित दिखे। चौथे चरण में अड़सठ पॉइंट नौ नौ फीसदी वोटिंग हुई है। वहीं चार चरणों में राज्य में कुल उनहत्तर पॉइंट छः चार फीसदी वोटिंग हुई है। शांतिपूर्ण वोटिंग को लेकर पुलिस प्रशासन ने राहत की सांस ली है। तीसरे और चौथे चरण की काउंसलिंग 31 मई 2022 को होगी। Jharkhand के सबसे अधिक कुष्ठ रोगी देवघर में। Jharkhand में कुष्ठ मरीजों की पहचान के लिए 2021-22 में राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम के तहत अभियान चलाया गया। इस दौरान राज्य में 4025 कुष्ठ रोगी मिले हैं, जिसमें सबसे अधिक कुष्ठ रोगी देवघर जिले में पाए गए। बता दें, देवघर में 411 कुष्ठ मरीजों की पहचान की गई है। इनमें पीबी 230 और एमबी कैटेगरी के एक सौ इक्यासी मरीज शामिल हैं। आईएएस पूजा सिंघल पर छापा पड़ते ही 100 शातिरों ने बदले मोबाइल। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में गिरफ्तार की गई Jharkhand की आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के पांच राज्यों के 25 ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय ईडी की छापेमारी के बाद Jharkhand के सैकड़ों सितारों भ्रष्टाचार में लिप्त बेईमानों ने अपने मोबाइल नंबर बदल लिए हैं ताकि जांच एजेंसी की कार्रवाई को झूठ लाया जा सके।
भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने यह हड़कंप मचाने वाला खुलासा किया है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बेहद आक्रामक तरीके से निशाना साध रहे भाजपा सांसद के इस चौंकाने वाले खुलासे के बाद एक बार फिर सत्ता सियासी से लेकर नौकरशाही तक में नीचे से ऊपर तक खलबली मच गई है। Jharkhand में कृषि विभाग में पाँच सौ चौरानवे पदों पर बहाली। Jharkhand सरकार के कृषि एवं पशुपालन तथा खान विभाग में पाँच सौ चौरानवे पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो गई है। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग तथा खान विभाग में विभिन्न श्रेणियों में कुल पाँच सौ चौरानवे पदों पर नियुक्ति होगी। इनमें पाँच सौ बानवे पद नियमित तथा दो पद बैकलॉग के हैं। इन पदों पर नियुक्ति Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के माध्यम से होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को इस परीक्षा का विज्ञापन जारी कर दिया है। पूजा सिंघल मामले में आज खास खुलासे। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में चल रही प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई अवैध खनन, अवैध परिवहन से लेकर राज्य में ट्रांसफर पोस्टिंग तक पहुँच गई है। ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए राज्य में कितने की बोली लगती है, रुपए कहां कहां पहुंचते हैं, कौन कितना लेता है, कैसे डीलिंग होती है सहित कई महत्वपूर्ण जानकारियां प्रवर्तन निदेशालय ले रहा है। बताया जा रहा है कि राजनेताओं, नौकरशाहों का करीबी प्रेम प्रकाश राज्य में स्थानांतरण पदस्थापन में सर्वाधिक सक्रिय रहा है। पिछले तीन दिनों से वह ईडी की घेराबंदी में है। शुक्रवार को एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी के दफ्तर में पहुंचा, जिससे ईडी के अधिकारियों ने लंबी पूछताछ की है। हेमंत सोरेन को सत्ता से हटाने पर आज भाजपा करेगी बड़ा ऐलान। भ्रष्टाचार के मुद्दे पर राज्य सरकार को चौतरफा घेर रही भाजपा की कार्य समिति का एजेंडा भी इसी के इर्द गिर्द सिमटा दिखेगा। सरकार में व्याप्त भ्रष्टाचार को केंद्र में रखकर भाजपा आदिवासी, दलित और ओबीसी विरोधी निर्णयों को लेकर राज्य सरकार पर हमलावर होगी। हजारीबाग में शुक्रवार को भाजपा प्रदेश पदाधिकारी व कोर कमेटी की बैठक में आए सुझावों के आधार पर कार्य समिति में पेश होने वाली राजनीतिक प्रस्ताव का खाका कुछ ऐसा ही बुना जा रहा है। बता दें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में हुई इस अहम बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, संगठन महामंत्री धर्मपाल सिंह सहित कोर कमेटी मौजूद रही। मैं सीबीआई से डरने वाला नहीं, बंधु तिर्की। राष्ट्रीय खेल घोटाले के सिलसिले में केंद्रीय जांच ब्यूरो की अपने आवास पर छापेमारी से प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष और पूर्व विधायक बंधु तिर्की गुस्से में हैं। उन्होंने सीबीआई को ललकारते हुए कहा है कि छापेमारी के दौरान उनके आवास से क्या मिला है यह सीबीआई सार्वजनिक करे।
उन्होंने दावा किया है कि नौ घंटे की छापेमारी में सीबीआई को कुछ भी हाथ नहीं लगा। उन्होंने कहा कि सीबीआई को अगर कुछ मिला है तो उसे सार्वजनिक करे। इससे पूर्व भी सीबीआई उनके खिलाफ एक भी आरोप साबित नहीं कर पाया तो उसे क्लोजर रिपोर्ट देना पड़ा। सवाल उठाया कि जो एजेंसी क्लोजर रिपोर्ट देती है, वही एजेंसी दोबारा में चार्ज कैसे करती है। सरकारी स्कूलों में 6 से 15 जून तक होगी वार्षिक परीक्षा। राज्य के सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में वार्षिक परीक्षा 6 से 15 जून तक होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने शुक्रवार को परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम जारी कर दिया है। पूर्व घोषणा के अनुसार यह परीक्षा मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा की तरह पहले एवं दूसरे टर्म के एक साथ दो यूनिट में ली जाएगी। कक्षा तीन से सात की परीक्षा लिखित होगी, जबकि पहली एवं दूसरी कक्षा के बच्चों से मौखिक परीक्षा ली जाएगी। पहली एवं दूसरी कक्षा के बच्चों को मौखिक जवाब क्षेत्रीय भाषाओं में देने की छूट होगी। हेमंत सोरेन मामले में झामुमो ने राज्यपाल को भेजा पत्र। खनन लीज आवंटन मामले में भाजपा के गंभीर आरोपों का सामना कर रहे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को चुनाव आयोग ने 31 मई को उपस्थित रहने के लिए कहा है। चुनाव आयोग उस दिन इस मामले की सुनवाई करने वाला है। इस बीच शुक्रवार को झामुमो ने झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस को एक पत्र भेजा है। यह पत्र हेमंत सोरेन को नोटिस से संबंधित है। इसमें भाजपा के आरोपों को राजनीति से प्रेरित बताया गया है। इस पत्र के ज़रिए झामुमो ने राज्यपाल से आग्रह किया है कि उनके पत्र को भारत निर्वाचन आयोग को अग्रसारित कर दिया जाए। इसमें जवाब उल्लेखित है। अपने मामा को भिखारी बना गया सगा भांजा। रांची के अपर बाजार इलाके के कामेश्वर नाथ कॉम्प्लेक्स निवासी हार्डवेयर कारोबारी अरविंद कुमार गुप्ता के दुकान से एक करोड़ तैंतालीस लाख रुपए का गबन कर लिया गया है। यह गबन सगे भांजे ने ही धोखा देकर किया है। इसे लेकर पीड़ित अरविंद कुमार ने कोतवाली थाना में प्यादा टोली निवासी भांजा संदीप कुमार गुप्ता के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है, जिसमें बताया है कि उनकी अपर बाजार लोहा पट्टी में हार्डवेयर की एक दुकान है। उन्हें स्पाइन में परेशानी होने की वजह से 12 साल पहले भांजा को अपने दुकान चलाने की जिम्मेवारी सौंपी थी। आरपीएफ ने ट्रेन में सेल्फी लेने वालों की लगाई क्लास। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ ने चलती ट्रेन में सेल्फी लेने वाले युवाओं को शिद्दत से कानून का पाठ पढ़ाया। उन्हें उनकी जान की सुरक्षा की फिक्र करने के साथ ही रेल परिसंपत्तियों की सुरक्षा के बारे में भी विस्तार से बताया गया। यात्री सुरक्षा सेल रांची और रेलवे सुरक्षा बल चौकी मुरी के द्वारा संयुक्त रूप से रेल सुरक्षा तथा अन्य विभिन्न घटनाक्रमों के संबंध में गुरुवार को जागरूकता अभियान चलाया गया।
बाबूलाल का हेमंत सोरेन पर बड़ा हमला। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को निशाने पर लिया है। उन्होंने केंद्रीय सतर्कता एजेंसी ईडी और केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई की भ्रष्टाचार के खिलाफ हो रही ताबड़तोड़ छापेमारी पर कहा है कि झारखंड का सारा कचरा लगता है जल्द ही साफ हो जाएगा। बाबूलाल ने ट्विटर पर अपने संदेश में लिखा है, इन दिनों भ्रष्टाचार के विरोध में प्रवर्तन निदेशालय और सीबीआई के एक के बाद एक छापेमारी व उससे उजागर हो रहे तथ्यों से लगता है कि इस मानसून में झारखंड का कचरा बहुत हद तक साफ हो जाएगा। रिम्स कर्मी 31 मई को रखेंगे काम बंद। रिम्स अराजपत्रित कर्मचारी संघ 31 मई को रिम्स अस्पताल के काम काज ठप करेंगे। अपनी मांग को लेकर रिम्स निदेशक कार्यालय के सम्मुख प्रदर्शन करेंगे। रिम्स अराजपत्रित कर्मचारी संघ ने बताया कि रिम्स कर्मचारियों से ईपीएफ के नाम पर अवैध वसूली पर रोक लगाने को लेकर अनेकों बार आवेदन दिया गया, लेकिन कभी भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो पाई। कर्मियों के खाते से जीपीएफ के नाम पर अवैध पैसा वसूला जा रहा है, जबकि इससे लेकर कर्मचारियों ने कई बार निदेशक से गुहार लगा चुके हैं। मालूम हो कि यह पीएफ अकाउंट नहीं होने के बावजूद पैसा काटा जा रहा है। एचआईवी पॉजिटिव युवाओं के परिचय के लिए चार को सम्मेलन। राज्य के एचआईवी पॉजिटिव युवक युवतियों की शादी कराने के उद्देश्य से चार जून को परिचय सम्मेलन हजारीबाग में लक्ष्मी मार्केट में होगा। संक्रमितों को छः सौ इक्यावन रुपये देकर इसके लिए आवेदन करना होगा। आवेदकों को आधार के साथ एआरटी कार्ड भी देना होगा। सम्मेलन में आवेदकों के साथ दो सदस्यों को ही प्रवेश मिलेगा और यह आयोजन सुबह दस बजे से लेकर चार बजे तक चलेगा। पेट्रोल सब्सिडी के लिए अब मोबाइल पर मैसेज। सरकार की पेट्रोल सब्सिडी योजना के लाभुकों की संख्या लगातार कम होने के बाद सरकार ने इसकी प्रक्रिया सरल कर दी है। पहले लाभुकों को योजना का लाभ लेने के लिए हर माह ऑनलाइन री रजिस्ट्रेशन करना पड़ता था। लोग हर एक बार रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहे थे, इस कारण हर माह लाभुकों की संख्या कम होती गई। अब इसमें बदलाव किया गया है। अब विभाग की ओर से पेट्रोल सब्सिडी का लाभ ले रहे लाभुकों के मोबाइल पर मैसेज भेजकर री रजिस्ट्रेशन कराने की पहल शुरू कर दी गई है। मैसेज पर क्लिक करने के बाद लाभुक के मोबाइल पर ओटीपी नंबर आता है, जिसे भरने के बाद री रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। जमशेदपुर में मतदान के दौरान हिंसक झड़प। जमशेदपुर में बागबेड़ा गराबास पंचायत चुनाव के दौरान एक बूथ में दो पक्षों के बीच हिंसक झड़प हुई। इससे एक युवती समेत कईयों को चोट आई है। दोनों पक्षों में मारपीट से चुनाव कर्मचारी ड्यूटी एवं सुरक्षा जवानों में अफरा तफरी मच गई थी। सूचना पाकर एसएसपी डॉक्टर एम तमिलवानन भी मौके पर पहुंचे। कौशल मंडल ने महेश सिंह एवं अन्य के खिलाफ मारपीट करने की शिकायत की है।
राज्यसभा चुनाव में झामुमो देगा प्रत्याशी। राज्यसभा की दो सीटों पर 10 जून को होने वाले चुनाव को लेकर सत्तारूढ़ दलों के महागठबंधन में अब तक एक राय नहीं बन पाई है। अधिसूचना जारी होने के तीन दिन गुजर जाने के बाद महागठबंधन में उम्मीदवारों को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने झामुमो से राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस के लिए सीट छोड़ने को लेकर त्याग और बलिदान की अपील की। उन्होंने कहा कि पिछले राज्यसभा चुनाव में झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन का गठबंधन के सभी दलों के साथ दिया था। दिल्ली की तर्ज पर रांची का एयरपोर्ट बनेगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया नई दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट की तर्ज पर बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को विकसित करने की योजना पर काम कर रहा है। गुरुवार को रांची एयरपोर्ट परिसर में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात के दौरान एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन संजीव कुमार ने इस विषय पर चर्चा की। बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री ने चेयरमैन से कहा है कि रांची व अन्य प्रमुख शहरों से देवघर के लिए विमान सेवा शीघ्र शुरू की जानी चाहिए। इससे देवघर पहुँचने में लोगों को सुविधा होगी। देवघर में एम्स भी है, इसलिए यह जरूरी है कि जल्द विमान सेवा शुरू हो। धन्यवाद।